Hey friends, welcome back, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज के स्वीडियो में देखे friends, student की life में दो तरह की problem बहुत बड़ी problem है कि एक तो उसको चीज आसानी से समझ में नहीं आती और अगर एक बार समझ में आ जाए तो उसको आसानी से भूल जाता है तो बड़ी frustration सी होते हैं यहां तो समझ में मता और मेरी बहन अगर समझ में आ जाए तो दमाग के अंदर ठहर जाना यह नहीं होता fact से, figure से, theory से, derivation से, numerical से यह नहीं होता जो method आप पढ़ रहे हो भूल जाते हैं चार दिन बाद, चार दिन बाद, दस दिन बाद YouTube पर धेर सारी वीडियोज आपने देख ली होंगी है ना, सारी काम की है यह नहीं कहूंगा जो बदा रहा हूँ आपको वो perfect है नहीं, लेकिन ध्यान रखना इस दुनिया की सबसे best trick में से trick नहीं बोलेंगे, सबसे best exercise में से, यह exercise अगर आप करोगे, तो आपको definitely चीजों को longer time तक याद रखोगे कहां तक? longer time तक आपकी चीजों को याद रखने का जो time period होगा, maximum हो जाएगा और इससे best trick इससे best tip, इससे best exercise हमारे brain के लिए कुछ हो ही नहीं सकती, ठीक है ना? और यह इस चीज़ आपको बता है मार्क्स तो आपको दिलाएगी, दिलाएगी लेकिन यह आपको life में भी fast and forward रखेगी, बहला कैसे बहला क्या है यह, देखो जो भी चीज़ आपने समझी, जो भी चीज़ आपके दिमाग के अंतर स्टोर हो गई, अब brain बहुत टाम तक याद रखेंगे, बहला कैसे कुछ लोग तो बड़ी problem होती है पहले बात सुनो हमारी, के जो भी चीज़ आपने, जो भी चीज़ आपने खुद पड़ी है, खुद समझ ली उसको अब आप दूसरे को explain कर दें किसी और को explain कर दें अब आपके दुमाग में दो तरह के thoughts आएंगे एक तो बड़ी महनस से हमने इसको समझा है अब दूसरे को समझा दू मैं बड़ी problem है ना, दूसरे को समझा दू ये सबसे बड़ी बात होती है तो अगर आपको लगता है कि आपको इस तरह की problem नहीं है मैं इसको क्यों सिखा हूँ तो आप एक काम कर सकते हैं कि आप खुद को तो सिखाओगे ना आपने इस चीज़ को समझ लिया अब एक नया page खोलो और उस पर वो चीज ऐसे समझाओ खुद को जैसे आप किसी student को समझा रहे हो तो इस से आपकी explanation power बढ़ेगी आपके दिमाब जब आप किसी चीज़ को बोलते हो तो जब आप उस चीज़ को बोलते हो जब आप किसी चीज़ को explain करते हो तो समझ लिना आपके senses खुले हुए होते हैं समझ रहो आपके senses खुले हुए होते हैं ब्रेन एकदम खुल जाता है समझ भारे हो बात को किसे मालो कोई सौंग आपने सुन लिया अब आप उस सौंग को सुनने के बाद गुंगुना ना मत आपको याद नहीं होगा आपको अच्छा नहीं लगेगा समझ रहो उसको गुंगुना ना मत आप लिपसिंग मत करना, आप कमने कदमों को मत ठरकने देना समझे रो, तो जब तक बॉड़ी के अंदर से एक रियक्शन नहीं आएगा ना तब तक वो जीज़ आपको टफ लगेगी और आप उसको जल्दी भूल जाओगे तो जैसे सौंग सुनने के बाद गाना जरूरी होता है ना ऐसे ही आपको समझने के बाद एक्स्प्लेन करना जरूरी होता है चाहे वो आप एक्स्प्लेनेशन खुद को दो, चाहे दूसरे को दो आपको लग रहा है कि नहीं मैं दूसरे को explain कर सकता हूँ और वो सुनने को तो यार नहीं है उसकी caller पकड़ा है मैं सिखाऊंगा ना तो जे समझे हो ना तो इसको सिखाऊँ अगर आप ऐसा करते हो तो समझ लेना कि आपकी जिन्दगी में कितने changes होने वाले हैं वो मैं आपको बता दूँ अगर आप खुद का सीखा हुआ दूसरे को सिखा सकते हैं that means explain कर सकते हैं तो आपकी explanation power वड़ी की जिससे क्या होगा आप सुन लो explanation power अगर आपके अच्छे होगी तो आप चीजों को represent अच्छे से कर पाऊगे आप खुद को represent कर पाऊगे कई student की problem यह होती है कि मुझे आता तो है सर खड़ा कर ले मैं बता नहीं पाता हूं सर आता तो है मैं बता नहीं पाता हूं समझे रहो तो अगर अगर आप खुद को represent करना सीख जाओ तो बहुत अच्छी बात है वह एक लीडर है उसके अंदर विचार्द बहुंद लेकिन वह express नहीं कर पा रहा है तो वो क्या आपने followers को address कर पाएगा तो इसे नहीं कर पाएगा समझे रहो काफी जारी बाते हैं आप एक employee बनना चारहे हो तो आपको interview देना पड़ेगा और अगर आप एक leader बनना चारहे हो तो आपको अपने employees को deal करना और employees के साथ deal करना पड़ेगा बोथ cases में आप ये जानोगे कि explanation power बहुत ही जादा strong होनी चाहिए और अगर आप ध्यान रखना आपके याद करना की बात कर रहे थे कि यदि आप चीजों को explain करने लग जाओ तो इस दुनिया की कोई भी ताकत ऐसी नहीं को आपको चीजों को जल्दी बला दे maximum time period आपको इससे मिलेगा दुनिया की किसी भी trek out trip से नहीं मिलेगा ये tip आसान नहीं है तो ध्यान रखना अगर आपको बहुत अच्छी चीज मिल रही है सोने के लिए आपको सोने जैसे that means gold के लिए आपको gold जैसी value आपको चुकानी पड़ेगी नहीं तो आपको नहीं मिले है ना फिर हम ये वीडियो क्यों मना रहे होते और आप देख क्यों रहे होते है ना याद हो रहा है ना चोड़ो ठीक है ना इस बात को याद रखना अब बागी लाइक शूर शेयर वाली कोई बात नहीं है आप अगर comment करो तो जरूर बताना कि यह आपके लिए tip कैसी लगी और इस चीज़ रखें कि आप इसको एक बार follow करके देखना अगर आपको इससे कोई भी benefit ना मिलेना तो ध्यान रखना इस वीडियो को dislike करना ना भूलना अगर आपको इससे कोई help ना मिले ठीक है तो बस इतना ही करना चाहेंगे comment करो genuine comment करना और जो भी suggestion है जो भी आपका feedback है वो जरूर देना और ध्यान रखना हर वीडियो का target बस आप तक किसी तरह से अपने विचारों को पहुचाना है और आपके लिए कुछ ना कुछ चीज beneficial हो बस वही target है next video में फिर मिलते हैं तब तक के लिए thank you so much friends thanks a lot